हलो फ्रेंज क्या आप अपने फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान को रिटन करने के लिए रिटन प्रोसेस में अपने सामान को डाल चुके हो और दोस्तों अब आपका मन बदल चुका है अब आप उस सामान को रिटन नहीं करना चाहते हो और आप उस रिटन प्रोसेस को कैंसिल क करना चाहते है return process को तो दोस्तों आपको क्या करना है अपने फिल्प कार्ड application को सब से पहले open करेना है अब आपको क्या करना है यहां पे नीचे के साड़ में देखेंगे accounts को option simply से आपको यहां पर accounts वाले option पर क्लिक करोगे तो दोस्तों यहां return process में आज ही डाले हैं और दोस्तों आपका return date अभी शो हो रहा है कि अगर आपका pick up date अभी बाकी है तभी दोस्तों आपका सामान जो है वापस से return process जो है वो return अपरूब्ड हुआ है और यहां पर आप देखोगे यहां पर return अपरूब्ड हो चुका है simply से आपको क्या करना है अब आपको यहां पर क्या करना थोड़ा से scroll down करके नीचे के साड़ आना है और नीचे आएंगी तो दोस्तों आपको यहां पर cancel return को option देखने को मिल जाएगा simply साब को यहां पर cancel return वाले option पर क्लिक कर दिए और यहां से yes cancel वाले option पर क्लिक कर दिए जैसे आप इतना करोगे तो दोस्तों आपके यहां पर return जो है वो cancel हो जाएगा यहाँ पर cancellation process under process और यहाँ पर आपका return जो है वो आप cancel हो चुका है तो friends आप इस तरह के से अपने return process को वो cancel कर सकते हैं अपने सामान को वापस से अपने पास ही रख सकते हो इस तरह के से cancel कर सकते हो तो friends उम्मिद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आओगा वीडियो पसंद आओगा तो चैनल को subscribe कर दे वीडियो को like कर दे